बेटे ने adda247 ज्वाइन किया और बैंकिंग एग्जाम क्लियर किया। अब जब बच्चे तरक्की करते हैं ना, तो बाप का सीना तो चौड़ा हो ही जाता है।
और आप भी अपना और अपने माता-पिता का नाम रोशन कर सकते हैं। sbi clerk का नोटिफिकेशन आ चुका है, आज ही अपनी तैयारी शुरू करें adda247 के लाइव बैचेस के साथ। डाउनलोड करें adda247 app.
adda247, job है तो रॉब है।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से ashish gautam के साथ adda247 हमारे यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। सो, आज हम लोग डिस्कस करेंगे 18th and 19th of September की मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़। ओके, हम लोगों के पास कंपाइलेशन भी है आज। ओके, लगभग 25 एमसीक्यूज हैं। आज इंपॉर्टेंट न्यूज़ भी है, ग्रैंड मास्टर रिलेटेड है, अंगोला के राष्ट्रपति रिलेटेड भी है। ओके, काफ़ी कुछ है डिटेल में डिस्कस करने के लिए। एक फॉरेन विजिट भी डिस्कस करने जा रहे हैं। आपसे गुजारिश रहेगी बस इतनी की वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। ओके, और जितने भी एस्पायरेंट नए हमारे साथ जुड़ने जा रहे हैं, प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जो पहली दफ़ा जुड़ते हैं, दो दिन दो यूट्यूब पे मैं आपके साथ दो बार जुड़ता हूँ, एक सुबह 7 बजे और एक दोपहर में 12 बजे। ओके, तो ये दो, दो टाइम मेरे भाई आप यहाँ पर लॉक कर सकते हैं। <clears throat> आगे बढ़ते हैं। आज का मोटिवेशनल कोट, आज की positive line, I am stronger, I am smart and I am capable. Okay, ये तीन शब्द है मेरे दोस्त। इनमें ये दो शब्द है ना, I am smart and I am capable, ये कभी अगर जल्दी जीवन में आते हैं, देखो समझना, लोगों को ना चीज़ों को समझना जल्दी पड़ता है, या लोग मेरे दोस्त चीज़ों को समझते हैं कि हम जल्दी समझदार हो गए हैं। मैं अपनी ज़िंदगी की बात करूँ, आपकी ज़िंदगी की बात करूँ, हम खुद को बड़ा योग्य और खुद को ज़्यादा समझदार मानते हैं हर किसी क्षेत्र में, चाहे हमें उसका पूर्ण ज्ञान हो या ना हो, हम लोग उसे मैं बहुत ज़्यादा अपने को संपूर्ण मतलब ज्ञाता मान लेते हैं। बीइंग ए स्टूडेंट जो मैंने फेस किया वो ये है कि मुझे अनुभव सिखाता है कि मैं जिस रास्ते पर हूँ वो रास्ता कितना और मतलब किस तरीके का रास्ता है और उस रास्ते की रिक्वायरमेंट क्या है, ये अनुभव बताता है। ठीक है, ये कभी भी आप मेरे दोस्त बिना अनुभव किए समझ ही नहीं सकते, मतलब ही नहीं, बिना चखे आप कैसे बता देंगे कि इस चीज़ का स्वाद क्या है। तो बिना अनुभव लिए आप कैसे समझदार बन सकते हैं? दूसरों से सीख कर शायद उतना नहीं बन पाते, आपको उस रास्ते पे चलना पड़ेगा। जब आप उस किसी रास्ते पर अगर आप नंगे पैर चलते तब जाकर आपको पता चलता है कि उस रास्ते पे मेरे दोस्त कंकड़ कितने हैं। ठीक है, तो बिना चले आप कैसे बता सकते हैं? लेकिन बिना चले अगर आपको फील हो रहा है कि I am smart and I am capable in a positive manner, तो तो बढ़िया है। बट अगर ये दूसरे मैनर में हो रहा है, लाइक यार मैं स्मार्ट हूं, मैं कर ही लूंगा, मैं कर लूंगा, वो वाला नेगेटिव वाला नहीं फील लाना है। ठीक है, एक्चुअल में होता क्या है ना, हम सब कुछ कर सकते हैं, हमारी सोच है जो हमें मेरे दोस्त कर पा करने को ले जा पाती है कि नहीं ले जा पाती है। मेरा कहने का मतलब है सारा का सारा मेरे दोस्त जो मैं पॉइंट जिस पॉइंट पे ले जाना चाह रहा हूं वो पॉइंट है आपकी सोच। ओके, अपनी सोच को कुछ इस प्रकार रखिए, इस तरीके से रखिए कि जो चीजें आप सोच रहे हैं वो सच में प्रोडक्टिव हो।
ऐसा ना हो कि जीवन में आपको ये एहसास होता रहे यार I am smart, यार I am capable, I am smart, I am capable, but वो धरती पर नहीं है, वो सिर्फ सोच में है, ठीक है, वो धरती पर नहीं मेरे भाई, वो सिर्फ सोच में है। आपको कहीं ना कहीं चीजों को समझना पड़ेगा और अपने लिए बेहतर करने के लिए उन्हें एग्जीक्यूट करना पड़ेगा। सिर्फ सोच भर मात्र से चीजें आपके लिए बेहतर नहीं होने वाली। फिर आगे मेरे दोस्त स्ट्रॉन्गर, ये तो यार दोस्त होना पड़ेगा। तो जीवन में ना स्थितियां परिस्थितियां समान रहेंगी नहीं, हर दिन गिरना, हर दिन टूटना है, हर दिन भटकना है, सोचना सुनना, हर दिन टूटना है, हर दिन गिरना, हर दिन भटकना है, और हर दिन हमको यही शाम को बैठते टाइम खुद को समझाना। वो कहता नहीं है all is well, all is well, all is well. हाँ भाई हम स्ट्रांग हैं, हम कर ले जाएंगे, ठीक है, हम स्ट्रांग हैं मेरे भाई, हमें तोड़ेंगे लोग, सब परिस्थितियों से आप टूटोगे, स्थितियों से आप टूटोगे, मानसिक तनाव अलग आएगा, लेकिन हाँ आपको ये एहसास खुद को हर पल हर वक्त हर समय कराते रहना कि या I am stronger, I am smart and I am capable in a positive manner. Okay, वो वाला नहीं चाहिए मुझे, वो नेगेटिव वाला, हाँ ठीक है, नहीं, I am stronger, I am smart and I am capable, I can do everything. Okay, कर सकते हो, लेकिन उसे सोच भर मात्र से काम नहीं होगा, उसे आपको हकीकत बनाना पड़ेगा। ओके, जीवन है यार, everything is possible, everything is possible. Okay, आप कुछ बढ़ते हैं यहाँ पर कंपाइलेशन के साथ, देन फिर बढ़ेंगे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज के साथ, मजा आ जाएगा आज आपको, ठीक है। और फिर बढ़ेंगे इंपॉर्टेंट न्यूज की तरफ, ध्यान से देखना। ये सत्विक साईराज रंकी रेड्डी, जरा ध्यान से देखिएगा, सुनिएगा, सत्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी, ओके, ये फर्स्ट इंडियन पेयर है, फर्स्ट इंडियन पेयर है जिन्होंने कि मेंस डबल कंपटीशन में मेडल जीता था वर्ल्ड चैंपियनशिप में। मतलब अभी तक विश्व चैंपियनशिप में कभी भी कोई पुरुष खिलाड़ी डबल्स में मेडल जीत ही नहीं पाया। ये फर्स्ट इंडियन प्लेयर है जिसने मेडल जीता मेंस डबल कंपटीशन में। इससे पहले मेडल तो आया था, लेकिन वो मेडल अश्विनी पोनप्पा और ज्वाला गुट्टा लेकर आई थी, लेकिन वो विमेंस डबल में रहा था, 2011 की बात है, वो ब्रॉन्ज मेडल रहा था, फाइन। और ये भी ब्रॉन्ज मेडल ही रहा है, लेकिन वो अगर सिंपल शब्दों में बात करें तो वीमेंस डबल में था, ये पहला मेंस डबल में मेडल रहा है वर्ल्ड चैंपियनशिप में। इसके अलावा लिंथोई चंबा, ये चनबा बाम, ये नाम इंपॉर्टेंट बनेगा, लिंथोई चनम बाम, ओके। इन्होंने भारत के लिए ऐतिहासिक गोल्ड मेडल जीता था वर्ल्ड कैडेट जूडो चैंपियनशिप में, ओके। ये जूडो से संबंधित सराजेवो में ये मैच रहा था, वर्ल्ड कैडेट जूडो चैंपियनशिप रही थी, और वहां पर ये जो लिंथोई चनम बाम है, इन्होंने भारत के लिए गोल्ड मेडल जीता था। First from country to win medal in the tournament, fine. 15 साल के, ये मणिपुर से हैं, बस इतना याद रख लेना। तीसरा नेक्स्ट राहुल शर्मा, इन्होंने अभी रिटायरमेंट ले लिया। अभी जितने भी खिलाड़ी जो हाल फिलहाल रिटायरमेंट ले रहे हैं वो सब इंपॉर्टेंट है। सुरेश रैना ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से लिया, रॉबिन उथप्पा ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से लिया, ओके, लंदन सिमंस ने लिया है। लंदन सिमंस के अलावा दिनेश रामदीन ने रिटायरमेंट लिया है, किरण पोलार्ड ने रिटायरमेंट लिया है, ओके, बेन स्टोक्स ने रिटायरमेंट, तमीम इकबाल ने रिटायरमेंट लिया है, बोरिस जॉनसन ने रिटायरमेंट लिया है। तो जितने भी खिलाड़ी हैं मेरे दोस्त जिन्होंने हाल फिलहाल रिटायरमेंट लिया, उनकी लिस्ट आपके पास होनी चाहिए। ओके, इसमें देखना जरा, रोहित राहुल शर्मा है, इंडियन लेग स्पिनर है राहुल शर्मा, इन्होंने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से रिटायरमेंट ले लिया। रोहित शर्मा, इन्होंने न्यूजीलैंड के मार्टिन गुप्टिल को पीछे छोड़ दिया और टी ट्वेंटी इंटरनेशनल सबसे ज्यादा रन का रिकॉर्ड इनके नाम है। ठीक है, जब इन्होंने पीछे छोड़ा था उस दौरान इनके चौंतीस सौ सत्तानवे रन थे। अब तो ये मेरे भाई एक दो मैच और खेले तो उसके बाद से रन बढ़ ही गए होंगे, बट हाँ, इन्होंने मार्टिन गुप्टिल है जिन्होंने चौंतीस सौ सत्तानवे रन किए थे मेरे दोस्त, उनके रिकॉर्ड को ब्रेक कर दिया है। विराट कोहली तीसरे नंबर पे है। विराट कोहली फर्स्ट इंडियन है, फर्स्ट इंडियन है जिन्होंने कि सौ, सौ, सौ मैचेस तीनों फॉर्मेट में खेले हैं। तीनों फॉर्मेट का मतलब क्या, T twenty, one day international, T twenty, one day international और टेस्ट क्रिकेट, तीनों में सौ, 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 सौ मैचेस खेलने वाले खिलाड़ी की अगर हम लोग बात करते हैं तो उसमें विराट कोहली पहले तो भारतीय हो गए, पहले तो भारतीय हो गए और दूसरे यहाँ पर विश्व में हो गए। इनसे पहले रॉस टेलर है न्यूजीलैंड के, वो भी ऐसा कर चुके हैं। फर्स्ट मैन जिन्होंने जो इन्होंने मतलब हर एक प्रारूप में सौ सौ मैच कम से कम खेले हैं, वो न्यूजीलैंड के बैट्समैन रॉस टेलर है। ओके, इसके अलावा भी हम लोगों ने दो अवार्ड देखे थे, दोनों इंपॉर्टेंट है, UEFA men's player award, okay, women's player award. तो UEFA men's player of the year award ये मिला है करीम बेंजेमा को, ओके, करीम बेंजेमा को। और UEFA women's player of the year award गया है स्पेन के एलेक्सिया पुटलेस को। तो यार जरा मेरे को बस इतना बता दो, ये जो UEFA men's player of the year award Karim Benzema को गया है, ये किस कंट्री से है? जरा कमेंट में आंसर करना, ये किस कंट्री से है? नेक्स्ट, विक्टर एक्सेल्सन की बात करते हैं। इन्होंने badminton world federation world championship रही थी और इसमें थाईलैंड के कुनलावुत विदित सरन को हराकर इन्होंने ये टाइटल अपने नाम किया था। अकाने यामागुची ने badminton world federation world championship जीती थी और चाइना की ओलंपिक के चैंपियन चेन यूफी को इन्होंने हराया था। दोनों इवेंट याद रखने हैं। जेम्स एंडरसन की बात करें तो इंग्लैंड के जेम्स एंडरसन है, फर्स्ट एवर फास्ट बॉलर है जिन्होंने 950 विकेट लिए हैं। इन्होंने जो ग्लेन मैकग्राथ थे ऑस्ट्रेलिया के, उनका रिकॉर्ड ब्रेक किया है। अगर कोई फास्ट बॉलर के रूप में सबसे ज्यादा विकेट लिया था तो वो ग्लेन मैकग्राथ थे, 949 विकेट, इनका रिकॉर्ड ब्रेक कर दिया है जेम्स एंडरसन ने इंग्लैंड के। इनसे पहले भी और भी हैं जिन्होंने सबसे ज्यादा विकेट लिए हैं, लेकिन उसमें वो स्पिनर हैं, ये फास्ट बॉलर पहले हैं। स्पिनर में अगर आप देखें तो सबसे ज्यादा विकेट श्रीलंकन स्पिन जादूगर मुथैया मुरलीधरन के नाम है, 1347 wicket. Australian spinner Shane Warne, ठीक है, स्वर्गीय श्री 1001 विकेट। अनिल कुंबले साहब की बात करें 956 विकेट। तो ये टॉप थ्री हो गए। चौथे नंबर पे जेम्स एंडरसन है, फास्ट बॉलर में पहले नंबर पे है।
देवता राय 23 साल की है और कर्नाटक की हैं। मिस दीवा 2022 का टाइटल इनके नाम रहा, मिस दीवा 2022। और ये प्रगन्या आया गैरी, ओके, ये तेलंगाना की हैं। ये मिस दीवा सुपर नेशनल 2022 टाइटल इनके नाम रहा था। क्लियर है भाइयों? डन, ओके, ये सब इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा बढ़ते हैं आज की इंपॉर्टेंट न्यूज की तरफ, बट उससे पहले ऐसे भी मेरे मित्र, अरे भैया, ऐसे मेरे मित्र जिन्होंने डबल वैलिडिटी में भी एडमिशन नहीं लिया है, जाकर एडमिशन ले लीजिएगा भाई। अभी भी bank महापैक पर आपको डबल वैलिडिटी दिख रही है, ठीक है, यूज कोड Y168 आपको डबल वैलिडिटी मिलेगी। फाइन, इसके बारे में एंड में देख लेंगे। अब बढ़ते पहले सवाल की तरफ, जरा ध्यान से देखना। Which company has partnered with some of world leading technology giants such as Meta, Google, Microsoft, Intel to roll out 5G services? तो किस कंपनी ने 5G सेवाओं को शुरू करने के लिए दुनिया के कुछ प्रमुख प्रौद्योगिकी दिग्गज जैसा कि मेटा, गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, इंटेल के साथ भागीदारी की है? फटाफट फटाफट इसका आंसर करिएगा, ठीक है। किस कंपनी ने 5G सेवाओं को शुरू करने के लिए दुनिया के कुछ प्रौद्योगिकी प्रमुख प्रौद्योगिकी दिग्गज जैसे कि मेटा, गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, इंटेल के साथ भागीदारी करी है? ओके, तो ये मेरे भाई रिलायंस जियो, ओके, रिलायंस जियो का ये समझौता रहा है। फाइन, अगला, नाबार्ड ने अभी रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड के तहत 230 करोड़ रुपए किस स्टेट को दिए हैं रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने के लिए? रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने के लिए नाबार्ड के द्वारा अभी किस स्टेट को 230 करोड़ रुपए दिए गए? फटाफट आंसर करो दोस्त कमेंट में। सर कॉमनवेल्थ गेम्स का रिवीजन करा दो तो सभी आप कर लो, किसी एक दिन करा दूंगा मैं रिवीजन, ठीक है। अभी मैंने उसका कंपाइल नहीं किया डेटा टेबुलर फॉर्म में, जब कर लूंगा ना मैं उसका रिवीजन पूरा करा दूंगा। बहुत बढ़िया, इसका आंसर बताओ। ग्रामीण बुनियादी ढांचा विकास कोष, जिसको रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड बोलते हैं, उसके तहत नाबार्ड किस राज्य में ग्रामीण बुनियादी ढांचे के विकास के लिए 230 करोड़ रुपए का निवेश करेगा? तो ये निवेश करेगा भाई मिजोरम में, ओके, मिजोरम। अभी मिजोरम से कोई वेटलैंड है जिसको रामसर साइट में शामिल किया गया है? मिजोरम से कोई वेटलैंड है जिसको रामसर साइट में शामिल किया गया है, नाम बता सकते हो क्या? मिजोरम से कोई वेटलैंड है जिसको अभी कुल मिलाकर रामसर साइट में 75 रामसर साइट हो चुकी हैं, ओके। पहले 49 थी, फिर 5 और ऐड की गई, ठीक है, फिर 54 हुई, फिर मेरे दोस्त 10 और ऐड की गई, फिर यहाँ पर 11 और ऐड की गई, कुल मिलाकर अब 75 हो गई हैं। आजादी के 75 वर्ष और 75 रामसर साइट हो चुकी हैं, ओके। मिजोरम में सर है तो सही कोई पाला वेटलैंड, वेल डन मेरे भाई, क्या नाम है इसका? पाला वेटलैंड। इन्होंने नहीं देखा है ये रामसर साइट 75 वाला सेशन, तो यूट्यूब पर सर्च कर लेना, मैंने डिटेल में पढ़ा रखा है। Which airline has joined sustainable initiative spearheaded by World Economic Forum? तो विश्व आर्थिक मंच के नेतृत्व में, ओके, कौन सी एयरलाइन एक स्थायी पहल में शामिल हुई है बताइए? विश्व आर्थिक मंच के नेतृत्व में कौन सी एयरलाइन एक स्थायी पहल में शामिल हुई है? ओके, तो भैया ये आंसर बनता है इंडिगो। इंडिगो रट्टा मारना, इस वाले को आगे बढ़ना। In which state Indian army begin reconstruction of 150 साल पुराने Bailey bridge over Suktawa river? तो भारतीय सेना ने किस राज्य में सुखतावा नदी पर 150 साल पुराने बैली ब्रिज का पुनर्निर्माण शुरू किया है? असल में हुआ क्या था, ये अभी मेरे दोस्त खत्म हो गया था ब्रिज, इसका दोबारा से निर्माण शुरू किया गया और ये इंडियन आर्मी ने किया है। ओके, इंडियन आर्मी ने। तो इंडियन आर्मी ने ये जो बैली ब्रिज 150 साल पुराना सुखतावा रिवर पे ये बन रहा है मेरे भाई, और ये किस स्टेट में है, किस स्टेट में है ये? बहुत बढ़िया, मध्य प्रदेश में। कहां पर भाई? मध्य प्रदेश में। अब मध्य प्रदेश रिलेटेड जरा कुछ चीजें देखना, जैसे यहां पर एक वेटलैंड है, इसका नाम है भोज वेटलैंड, साक्य सागर वेटलैंड, ये दोनों रामसर साइट में है। ओके, दोनों ही रामसर साइट में शामिल है, एक भोज वेटलैंड और एक साक्य सागर वेटलैंड। लाडली लक्ष्मी योजना ये महाराष्ट्र की है, जो गर्ल चाइल्ड है उनकी हायर एजुकेशन के लिए। मुख्यमंत्री उद्यम क्रांति योजना यहीं की है। स्टेट गवर्नमेंट एक स्टार्टअप पार्क बना रहा है 450 करोड़ रुपए की लागत से इंदौर शहर में। ज्योतिर, ज्योतिरादित्य सिंधिया जो है, इन्होंने पहला ड्रोन जो स्कूल है वो ग्वालियर में ओपन किया था। पहला ड्रोन स्कूल ज्योतिरादित्य सिंधिया ने पहला जो ड्रोन स्कूल है वो ग्वालियर में ओपन किया था। एग्जाम में क्वेश्चन बन चुका है। इसके अलावा चार शहर और हैं जहां पर बन रहा है, भोपाल, इंदौर, जबलपुर और सतना। ठीक है, बुरहानपुर जो डिस्ट्रिक्ट है ये पहला फर्स्ट सर्टिफाइड हर घर जल डिस्ट्रिक्ट है। ओके, फर्स्ट सर्टिफाइड हर घर जल डिस्ट्रिक्ट है। ठीक है, इसको दरवाजा ऑफ दक्षिण भी कहा जा रहा है। Forty eighth Khajuraho dance festival Madhya Pradesh में रहा था। मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में, मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में चीता लाए गए मेरे भाई। ठीक है, आठ चीता लाए गए हैं, नामीबिया से लाए गए। नामीबिया की कैपिटल विंडहोक है, करेंसी डॉलर है। ठीक है, ये भी याद रखना। इसके अलावा और कौन कौन से नेशनल पार्क है मध्य प्रदेश में? बांधवगढ़, कान्हा, माधव, पन्ना, पेंच, फॉसिल, सतपुड़ा, वन विहार और कूनो। कूनो असल में वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हुआ करता था, कूनो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी होता था। 2018 में इसको नेशनल पार्क बना दिया गया है 2018 में। ओके, तो बांधवगढ़, कान्हा, माधव, पन्ना, पेंच, फॉसिल, सतपुड़ा, वन विहार। आगे देखना, नेशनल फॉरेंसिक साइंस यूनिवर्सिटी कहां पर लोकेटेड है? आंसर करेगा भाई इसका। National forensic, national forensic science university कहां पर लोकेटेड है? ठीक है, ये बेटा गांधीनगर गुजरात। ठीक है, गुजरात के गांधीनगर में, ध्यान सुनिए कहां पर, गुजरात के गांधीनगर में नेशनल फॉरेंसिक साइंस यूनिवर्सिटी है। अब इसके अलावा जितने भी ऑप्शन है उनको देख लेते हैं। जोरहाट, मुंबई, महाराष्ट्र, ठीक है, भद्रवा, जम्मू और अहमदाबाद गुजरात, ये सब एग्जाम के क्वेश्चन है, समझना। इंटरनेशनल डे ऑफ योग, इसका एट्थ एडिशन 21 जून को रहा। इसका विषय रहा था आपका योग फॉर ह्यूमैनिटी, और इस बार जो इवेंट रहा था कर्नाटक के मैसूर में रहा था। कर्नाटक के मैसूर में इंटरनेशनल योग डे का इवेंट रहा, आठवां संस्करण रहा, योग फॉर ह्यूमैनिटी इसका विषय हो गया।
अमित शाह ने एक ओलंपिक लेवल स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स की आधारशिला रखी, 632 करोड़ रुपए की लागत से इसको बनाया गया है और ये कहां पर रखी गई है? गुजरात के अहमदाबाद में, ठीक है। जम्मू के भद्रवाह में क्या हुआ था कि जो जितेंद्र सिंह हैं, इन्होंने देश का पहला लेवेंडर फेस्टिवल है इसको ओपन किया था, इसको इनॉग्रेट किया था। इसके अलावा महाराष्ट्र का मुंबई न्यूज में रहा था, उसका कारण है 2021 का जो tree city of the world है ये महाराष्ट्र का मुंबई है 21 का। इससे पहले भी एक शहर शामिल हो चुका है, वो हैदराबाद है। हैदराबाद फर्स्ट सिटी था जो कि tree city of the world बना था, मतलब देश से अगर हम बात करें तो पहला शहर हैदराबाद था, उसके बाद मुंबई महाराष्ट्र जो, जो कि 2021 का ट्री सिटी ऑफ वर्ल्ड बना है। जितनी भी, जितने भी ये अपनी इंडियन नेवी की शिप होती है ना, कहाँ कमीशन हो रही है, कहाँ डी कमीशन हो रही है, ये जरूर याद रखो, कौन कमीशन कर रहा है, कौन डी कमीशन कर रहा है, ये सारी चीजें। तो आईएनएस निशंक और आईएनएस अक्षय, इन दोनों को डी कमीशन किया गया था नेवल डॉकयार्ड में 32 साल सर्विसेज देने के बाद। ओके, ये नेवल डॉकयार्ड कौन सा? मुंबई महाराष्ट्र। देश का पहला प्योर ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट जो कमीशन किया ऑयल इंडिया लिमिटेड ने, असम के जोरहाट में किया था। कहां पर मेरे भाई? असम के जोरहाट में। ये वाली न्यूज को समझना, असल में ये जो भारत और बांग्लादेश है ना, इनके बीच में तीसरी पैसेंजर एक्सप्रेस ओपन की गई, इसका नाम है मिताली एक्सप्रेस, ठीक है, मिताली एक्सप्रेस। और ये third Bangladesh India passenger train है। इससे पहले दो और चल रही हैं, एक बंधन एक्सप्रेस चल रही है, एक मैत्री एक्सप्रेस। बंधन एक्सप्रेस कोलकाता से खुलना है और ये जो मैत्री एक्सप्रेस है ढाका से कोलकाता है, ठीक है। असल में ये जो आपकी मिताली एक्सप्रेस है जो कि third Bangladesh India passenger train service है, जिस रेल लिंक को यूज करेगी उसका नाम है चिलहटी हल्दीबारी रेल लिंक, ठीक है। Train will use Chilhati Haldibari rail link. कहां से कहां तक चल रही है? तो वेस्ट बंगाल के न्यू जलपाईगुड़ी से बांग्लादेश के ढाका के बीच में। ये जो रेल लिंक है, ऐसी और कितनी रेल लिंक है भारत और बांग्लादेश के बीच में, बता सकते हो? टोटल कितनी रेल लिंक है भारत और बांग्लादेश के बीच में? मेरी बात समझ में आ रही है? जैसा कि ये कहे कि चिलहटी हल्दीबारी एक रेल लिंक हो गया भारत बांग्लादेश के बीच में, ऐसी और कितनी रेल लिंक है भारत और बांग्लादेश के बीच में, बताइएगा दोस्तों। ढूंढना इस वाले को, अपने होमवर्क में लिख लो, India Bangladesh rail link. Okay, ये आपको पढ़ना अलग से बैठ के। नेक्स्ट सीखना, Which country now account for largest share of study visas issued by UK, overtaking China according to latest UK migration statistics? समझना, यूके के नवीनतम अप आ प्रवासन आंकड़ों के अनुसार अब कौन सा देश चीन को पछाड़कर यूनाइटेड किंगडम द्वारा जारी किए गए अध्ययन वीजा के सबसे बड़े हिस्से के लिए जिम्मेदार है? ओके, कहने का मतलब क्या है समझना, यूके ने जितने भी स्टडी वीजा जारी किए हैं सबसे ज्यादा किस देश को जारी किए गए हैं? चाइना को पीछे छोड़ते हुए कौन सा देश है जो कि यहां पर टॉप पर आ गया है यूके द्वारा जारी किए गए स्टडी वीजाज के मामले में? ओके, तो यहां पर अपना आंसर बनता अपना प्यारा भारत मेरे भाई। ओके, इंडिया। समझना, ये आप लोगों को I think image clear होगी।
यूके ने दो तरीके के वीजा जारी किए, एक स्टडी वीजा और एक वर्क वीजा। ओके, तो स्टडी वीजा के मामले में इंडिया ने चाइना को पीछे छोड़ दिया, चाइना को पीछे छोड़ दिया है स्टडी के मामले में। 1,17,965 स्टडी वीजा है। उसके बाद चाइना है, फिर यहाँ नाइजीरिया, फिर पाकिस्तान है और फिर यूएस है। और अगर वर्क वीजा में देखें तो पहले पे इंडिया है, फिर नाइजीरिया, फिर फिलीपींस है, फिर जिम्बाब्वे और फिर यूएस है। लेकिन मुद्दे की बात है जिस पर हम लोग चर्चा कर रहे हैं वो है स्टडी वीजा। तो स्टडी वीजा के मामले में इंडिया अपना भारत पहले पे है, ओके, पहले पे रहा है। आगे देखना, ये जितने भी मैंने ऑप्शन सेट करे, नाइजीरिया, पाकिस्तान, यूएस, जिम्बाब्वे, ठीक है, इनको मैं ज्यादा मतलब हाईलाइट नहीं कर रहा हूं, ये सब Current Affairs का पार्ट रहे। इसके अलावा कुछ और देश हैं उनको देख लेते हैं। जैसे कि समझना, एक यहां पर लास्ट से पढ़ते हैं, South Korea stunned defending champion China to win badminton prestigious Uber Cup. दो हमारे लिए इंपॉर्टेंट बनेंगे, एक थॉमस कप और एक उबर कप। थॉमस कप पुरुषों के बैडमिंटन से संबंधित है और उबर कप महिलाओं के बैडमिंटन से संबंधित है। थॉमस कप, उबर कप दोनों कहां पर रहे थे? Bank, Thailand, Bangkok. Venue clear है, दोनों बैडमिंटन से संबंधित है, ये क्लियर है। थॉमस कप भारत ने जीता है, उबर कप साउथ कोरिया ने जीता है, बस बात खत्म। भारत की बात कर लेते हैं तो इन्होंने किनको हराया था मेरे भाई थॉमस कप में? इंडोनेशिया को हराया था। और साउथ कोरिया ने किसको हराया? चाइना को हराया। को देखो लिखा है चाइना को हराया था, ठीक है, इसे याद रखना। इसराइल ने भी हाल फिलहाल एक laser based air defence system का परीक्षण किया था, इसका नाम है iron beam. Iron beam. Ecuador मेरे भाई पहला कंट्री बन गया है जिसने लीगल राइट दे दी वाइल्ड एनिमल को। वाइल्ड एनिमल को लीगल राइट देने वाला फर्स्ट कंट्री कौन सा? इक्वेडर है। इक्वेडर है। इक्वेडर की कैपिटल क्यूटो है, करेंसी डॉलर है मेरे भाई। आगे हांगकांग के चीफ एग्जीक्यूटिव है जॉन ली काचियू। जॉन ली काचियू। बांग्लादेश ने यहां पर एक नया गैस फील्ड डिस्कवर किया है जिसकी capacity 20 million cubic feet of gas per day है। और ये कहां पर हुआ है तो ये जरूर याद रखना, कोई लेस्तीला गैस फील्ड, ओके, कोई लेस्तीला gas field, it is in Bangladesh, okay. और यहां पर एक नया गैस फील्ड है, इसको डिस्कवर किया गया है। I hope clear होगा। नेक्स्ट, इंडिया का पहला neutral shared radio access network RAN solution launch at which railway station? तो किस railway स्टेशन पर भारत का पहला रैन लॉन्च किया गया, रेडियो एक्सेस नेटवर्क लॉन्च किया गया, radio access network, first neutral shared radio access network, Mumbai central railway station, okay, Mumbai central railway station, clear. आगे देखना, ये कुछ railway स्टेशन है जिनका रीनेम किया गया। मैं बार बार इसी को पढ़ाता हूं क्योंकि ये रिसेंट के हैं। जैसे हबीबगंज railway स्टेशन मध्य प्रदेश के भोपाल में है, इसका नाम रानी कमलापति railway स्टेशन है। फैजाबाद जंक्शन का नाम अयोध्या, अयोध्या जंक्शन है। इलाहाबाद जंक्शन का नाम प्रयागराज जंक्शन है। मुगल सराय railway जंक्शन का नाम दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन है, ओके। झांसी railway स्टेशन का नाम वीरांगना लक्ष्मीबाई railway स्टेशन है। मंदुदिया railway स्टेशन का नाम बनारस स्टेशन है। हुबली railway स्टेशन का नाम सिद्धरूदा स्वामी जी railway स्टेशन है। नौगढ़ railway स्टेशन का नाम सिद्धार्थनगर railway स्टेशन है। पातालपानी railway स्टेशन का नाम तांत्या भील railway स्टेशन है। और केवड़िया का नाम बेटा एकता नगर railway स्टेशन है, ठीक है।
डन। मियाँ का बाड़ा, Mahesh Nagar halt, well done भाई। आगे, Which drone startup would be offering its multipurpose drone for strategic tactical operation of the army? कौन सा जो ड्रोन है स्टार्टअप है सेना के रणनीतिक और सामरिक संचालन के लिए अपने बहुउद्देशीय ड्रोन की पेशकश करेगा? इसका नाम है गरुड़ एरोस्पेस, ओके, जिसमें इन्वेस्टर महेंद्र सिंह धोनी है, ठीक है, महेंद्र सिंह धोनी इसके ब्रांड एम्बेसडर भी हैं। किस शहर में बेस्ड है जरा ये बता सकते हो? क्या ये चेन्नई बेस्ड है? बस कमेंट में यस और नो लिख देना, ठीक है, यस और नो लिख देना। चेन्नई बेस्ड है ये गरुड़ एरोस्पेस, जिसके महेंद्र सिंह धोनी ब्रांड एम्बेसडर है। इसने कहा है कि इंडियन आर्मी को वो अपने ड्रोन यहाँ पर देगा स्ट्रेटेजिक और टैक्टिकल ऑपरेशन के लिए। Okay, which general insurance has partnered with Union Health Ministry to help create digital health IDs for all in the country? तो देश में सभी के लिए डिजिटल हेल्थ आईडी बनाने में मदद करने के लिए किस जनरल इंश्योरेंस ने केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के साथ भागीदारी करी है? तो देश में सभी के लिए डिजिटल हेल्थ आईडी बनाने में मदद करने के लिए किस जनरल इंश्योरेंस ने केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के साथ भागीदारी करी? तो बेटा ये रहा H D F C Ergo, okay, H D F C Ergo, H D F C sorry Edelweiss general insurance, माफ करेगा, H D F C Ergo नहीं है, it is Edelweiss, right answer Edelweiss ही है। एडलवीज जनरल इंश्योरेंस कंपनी ने अभी पार्टनरशिप करी है हेल्थ मिनिस्ट्री के साथ, किस चीज के लिए? देश में जो डिजिटल हेल्थ आईडीज हैं उनको क्रिएट करने में मदद करने के लिए। ओके, एक सेकेंड रुकना, अगला सवाल देखो जरा, ये वाला सवाल देखना। Which company partnered with UNESCO to promote and safeguard intangible cultural heritage of India beginning with Himalaya? Himalaya के साथ शुरू किया जाएगा और यूनेस्को ने यहाँ पर किस कंपनी के साथ पार्टनरशिप करी है इंटेंजिबल कल्चरल जो हेरिटेज है इंडिया के उसको सेफगार्ड करने के लिए, प्रमोट करने के लिए? एडलवीज ये भाई उसका नाम, Edelweiss general insurance partnered with health ministry digital health IDs के लिए। ओके, यहाँ आंसर है Royal Enfield. Okay, Royal Enfield, ये नाम याद रखना भाई, Royal Enfield. Next, which portal for electric vehicle has been launched by HDFC Ergo General Insurance Company, country's first one-stop solution portal that can be used by exist, existing and potential electric vehicle charge user? जरा समझना, HDFC Ergo general insurance company के द्वारा इलेक्ट्रॉनिक वाहनों के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया गया जो देश का पहला वन स्टॉप समाधान पोर्टल है जिसका उपयोग मौजूदा और जो कि संभावित यानी कि आने वाले कस्टमर हैं उनको मतलब उपयोगकर्ताओं द्वारा यूज किया जा सकता है। बाकी तुम लोग एलिमिनेट भी कर सकते हो। परीक्षा संगम सीबीएसई का डाक कर्मयोगी हम लोगों ने पढ़ ही लिया था, ठीक है, मिशन कर्मयोगी की तरह निर्यात भी पढ़ लिया, जनसमर्थ भी पढ़ लिया। All things EV, okay, all things EV, clear है भाई, ये पोर्टल है। Next, Which birth anniversary of ninth President of India, President Doctor Shankar Dayal Sharma was observed on 19th August 2022? तो भारत के नौवें राष्ट्रपति डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा की कौन सी जयंती 19 अगस्त 2022 को मनाई गई? 19 अगस्त 2022 को मनाई गई थी। इसका आंसर करिएगा, ठीक है। भारत के नौवें राष्ट्रपति Ninth president of India Shankar Dayal Sharma, okay, इनकी कौन सी बर्थ एनिवर्सरी 19 अगस्त 2022 को मनाई गई थी? ओके, राइट आंसर बनेगा भाई यहाँ पर 104, 104। ओके, 104। आगे देखना, which state union territory has launch national mission to make India number 1? किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश ने राष्ट्रीय मिशन, राष्ट्रीय मिशन है, एक राष्ट्रीय मिशन, नेशनल मिशन है, mission to make India number 1 ये शुरू किया है, तो ये दिल्ली ने शुरू किया है। Okay, mission to make India number 1 शुरू किया है। आगे, किस स्टेट और यूनियन टेरिटरी गवर्नमेंट ने, ने कहा है कि वो ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म लॉन्च करेगा फ्लिपकार्ट के साथ मिलकर, जो लोकल आर्टिसन है उन सभी को मदद करने के लिए, जिससे कि वो उस पोर्टल के माध्यम से अपने जो प्रोडक्ट है उनको बेच पाए। ओके, उस प्लेटफॉर्म के माध्यम से अपने प्रोडक्ट को बेच पाए। तो ये किस स्टेट और यूनियन टेरिटरी सरकार ने ये इस तरीके का इनिशिएटिव लिया फ्लिपकार्ट के साथ मिलकर लोकल आर्टिसन, लोकल जो कारीगर है उनको उनके प्रोडक्ट बेचने में मदद करने के लिए। तो दोस्त यह है Jammu and Kashmir. Okay, Jammu and Kashmir, clear है। अभी तो भाई अभी 11 सवाल और बाकी हैं। Next, which company has become first Indian company to be named in 2022 Forbes Cloud 100 list? तो कौन सी कंपनी 2022 फोर्ब्स क्लाउड 100 सूची में नामित होने वाली पहली भारतीय कंपनी बन गई है? तो which company has become first Indian company to be named in 2022 Forbes Cloud 100 list? तो भाई साहब यह है रेजर पे। ओके, सो रेजर पे ये 2022 फोर्ब्स क्लाउड 100 100 सूची में नामित होने वाली पहली भारतीय कंपनी बन गई, फर्स्ट भारतीय company. Okay, next, what is the official name given to monkey pox virus by WHO? ये इंटरेस्टिंग है। WHO द्वारा मंकी पॉक्स वायरस को जो आधिकारिक नाम दिया गया उसका नाम वो क्या है? आधिकारिक नाम क्या है इसका? आधिकारिक नाम, आधिकारिक नाम क्या है मेरे भाई? आंसर बनता है भाई क्लैड। ओके, इसका आंसर क्या बनता है? Clade, C L A D E, clade इसका नाम बनेगा। ठीक है, क्लैड ऑफिशियल नेम है मंकी पॉक्स वायरस का clade. Next, which mutual fund launch India first manufacturing index fund? तो किस म्यूचुअल फंड ने भारत का पहला मैन्युफैक्चरिंग इंडेक्स फंड लॉन्च किया है? मैन्युफैक्चरिंग इंडेक्स फंड लॉन्च किया है। So it is started by manufacturing index fund. बहुत बढ़िया, राइट आंसर है भाई यहाँ पर Navi mutual fund. Okay, Navi mutual fund इसने देश का पहला मैन्युफैक्चरिंग इंडेक्स फंड लॉन्च किया है। With which company Indian government collaborated for programme to train nearly 2.5 million civil servant? तो किस कंपनी के साथ भारत सरकार ने लगभग 2.5 मिलियन सिविल सेवकों को प्रशिक्षित करने के लिए एक कार्यक्रम के लिए समझौता किया है? ओके, तो बेटा ये माइक्रोसॉफ्ट, ठीक है, ये कौन सा है? हम माइक्रोसॉफ्ट है। तो माइक्रोसॉफ्ट पहली, मतलब ये माइक्रोसॉफ्ट कंपनी जिसके साथ भारत सरकार ने समझौता किया था लगभग 2.5 मिलियन सिविल सर्वेंट है उनको ट्रेन करने के लिए। ओके, आगे, As a part of country wide celebration to commemorate 75 years of independence, तो स्वतंत्रता के 75 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में देशव्यापी समारोह के एक हिस्से के रूप में किस कंपनी ने एक उड़ान, इंडिया की उड़ान प्रोजेक्ट शुरू किया था मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के साथ मिलकर? तो किस कंपनी ने संस्कृति मंत्रालय के सहयोग से भारत की उड़ान परियोजना की घोषणा की स्वतंत्रता के 75 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में एक देशव्यापी समारोह के एक हिस्से के रूप में? तो वहां यहां पर आंसर बनता है दोस्त गूगल। ओके, गूगल, ये आपके एग्जाम का क्वेश्चन है ये वाला, ठीक है, ये तो डेफिनेटली है ये भाई। Next, Martand Sun Temple is located in which state oblique union territory? किस स्टेट और यूनियन टेरिटरी में लोकेटेड है मार्तंड टेम्पल? मार्तंड टेम्पल, ठीक है, मार्तंड टेम्पल कहां पर लोकेटेड है? तो भाई ये लोकेटेड है जम्मू एंड कश्मीर में। ओके, जम्मू एंड कश्मीर में। Next, election commission of India ने कहा है, देखो होता क्या है कि एक एज है 18 वर्ष, 18 वर्ष से पहले आपका वोटर आईडी कार्ड नहीं बनता। अब आप 18 वर्ष के हो जाएंगे तब जाके आप अप्लाई करेंगे, फिर आगे उसमें समय लगेगा, ठीक है। अब है क्या यहाँ पर, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने कहा कि ऑल इंडियन सिटीजन जिनकी उम्र कम से कम इतनी हो चुकी है वो अब अप्लाई कर सकते हैं अपने नाम के लिए, मतलब किस चीज़ के लिए, मेरे वोटर लिस्ट के लिए, कि आने वाले समय में वोटर लिस्ट में उनका नाम हो, इसके लिए वो क्या कर सकते हैं, 18 वर्ष पूरा होने का इंतजार मत करिए। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने कह दिया कि आप 17 वर्ष में ही ये कर सकते हैं, ठीक है। तो भारतीय निर्वाचन आयोग ने घोषणा की है कि 17 वर्ष से अधिक आयु के सभी भारतीय नागरिक अब मतदाता सूची में अपना नाम पहले से दर्ज कराने के लिए आवेदन कर सकेंगे। ओके, क्लियर होना चाहिए ये वाला। असल में होता क्या है, यंगस्टर जिनकी उम्र 17 वर्ष से ज्यादा होती है अब वो यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे एडवांस में अपने वोटर लिस्ट में अपने नाम को एनरोल कराने के लिए। अब उनको ऐसा नहीं है कि मेरे भाई 18 वर्ष होना पड़ेगा कि 1 जनवरी को हर साल के साल में, मतलब जो 1 जनवरी होता है उस पर 18 साल का होना ज़्यादा जरूरी है आपको, तब जाकर मेरे दोस्त आप अप्लाई करेंगे और फिर आपका नाम जाएगा, तो it is a long process. Okay, अब आप 17 वर्ष से ही ये स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। आगे, how many Nyaya Mitras will be engaged across the country from 2021 to 2026? 2021 से 2026 तक देश भर में कितने न्याय मित्र जुड़ेंगे, कितने न्याय मित्र जुड़ेंगे? ओके, तो यहां पर आंसर बनता है बेटा 80। ओके, 80 न्याय मित्रास हैं, इनको एंगेज किया जाएगा 2021 से 2026 के बीच में। Who has launched Good for You, Good for the Planet campaign to guide people towards eating up, eating a planet-friendly diet? इसी तरीके की इस वाली न्यूज़ को पढ़ो तो मोदी जी ने भी कुछ इसी तरीके से इस पर्पस, इसी जैसे पर्पस के लिए एक अपनी योजना शुरू करी, लाइफ योजना, कि आप अपनी, अपनी लाइफ स्टाइल आपकी ऐसी होनी चाहिए जो प्लानिट के लिए हो। ओके, प्लानिट को बर्बाद करने वाली ना, प्लानिट को सपोर्ट करने वाली हो। तो यहाँ पर ये समझना good for you good for the planet campaign ये किसके द्वारा शुरू किया गया है, जो लोग हैं उनको यहाँ पर प्लानिट फ्रेंडली डाइट फॉलो करने में मदद करने के लिए, अवेयर करने के लिए, तो वर्ल्ड वाइड फंड के द्वारा इसे शुरू किया गया है। ओके, वर्ल्ड वाइड फंड के द्वारा इसको शुरू किया गया है। इसको जरा देखना, रघुराजपुर, रघुराजपुर कपड़ा मंत्रालय की लिंकिंग टेक्सटाइल विद टूरिज्म पहल के तहत विकास के लिए चुने गए देश भर के आठ शिल्प गांवों में से एक है। ओके, ये किस जिले में है? तो Raghurajpur is among eight craft villages across the country. अब जो आठ क्राफ्ट विलेज चुने गए हैं देश भर से, उनमें से एक तो यहां पर ये हो गया रघुराजपुर, ओके, जिसको कि मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल का linking textile with tourism initiative है, उसके तहत डेवलप किया जाएगा। Fine, it is in which district, ये किस डिस्ट्रिक्ट में? तो उड़ीसा के पुरी में लोकेटेड है ये। कहां पर? उड़ीसा के पुरी में ये लोकेटेड है। Under the programme major tourist places हैं, इनको हैंडीक्राफ्ट क्लस्टर से कनेक्ट किया जा रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर सपोर्ट दिया जा रहा है। इस प्रोग्राम के माध्यम से लगभग एक हज़ार आर्टिसन होंगे, कारीगर होंगे, जिनको डायरेक्टली मदद मिलेगी। अगर हम रघुराजपुर के अलावा भी बात करें तो तिरुपति आंध्र प्रदेश, ओके, वेदस गुजरात, वदास गुजरात, नैनी उत्तर प्रदेश, अनेगुंडी कर्नाटक, महाबलीपुरम तमिलनाडु, ताजगंज उत्तर प्रदेश और आमिर राजस्थान। ये यहाँ पर आठ मतलब सात और शामिल है, एक आपका आठ रघुराजपुर हो गया। ओके, ये जरूर याद रख लेना कौन सा किस स्टेट में है। तो रघुराजपुर भी यहाँ पर मतलब आ, उन आठ क्राफ्ट विलेजेस में है जिनको सेलेक्ट किया गया है डेवलप करने के लिए। ओके, उड़ीसा के पुरी में, कहां पर? उड़ीसा के पुरी में। ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं। तो यहां पर बढ़ते हैं आगे पहली न्यूज की तरफ, फिर आते हैं यहां पर सारी चीजें मैं एक करके डिस्कस करता हूं आपके साथ, समझना। Bengaluru FC has won maiden, maiden मतलब इनका पहला टाइटल रहा, एक सौ इकतीसवां एडिशन रहा डूरंड कप का। देखिए Durand Cup is related to football, Durand Cup आपका फुटबॉल से संबंधित है, पहला पॉइंट। दूसरा, इसका एडिशन कौन सा? वन थर्टी फर्स्ट एडिशन है, ठीक है। और डूरंड कप जीता किसने? बेंगलुरु एफसी ने जीता है और इसने हराया किसको? मुंबई सिटी को हराकर जीत लिया। सिंपल शब्दों में देखना, पूरी कंप्लीट न्यूज ही हमें एक ही लाइन में मिल गई है। वन थर्टी फर्स्ट एडिशन डूरंड कप का रहा, एक जगह पे नहीं रहा, तीन स्टेट में रहा था इस साल ये। वन थर्टी फर्स्ट जो एडिशन रहा था ये जीता किसने? बेंगलुरु एफसी ने जीता है, मुंबई एफसी को दो एक से हराकर। Okay, this is a seventh domestic title for Bengaluru FC. Bengaluru FC के लिए सेवेंथ डोमेस्टिक टाइटल रहा था। First edition of competition was played in eighteen eighty eight। पहला जो टूर्नामेंट का एडिशन रहा था वो अठारह सौ अट्ठासी में खेला गया था, अठारह सौ अट्ठासी में खेला गया था। ठीक है भाई, next, Andaman Nicobar island declared India's first Swachh Sujal Pradesh. तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह ने भारत का पहला स्वच्छ सुजल प्रदेश, अच्छा, अंडमान निकोबार द्वीप समूह को, द्वीप समूह को भारत का पहला स्वच्छ सुजल प्रदेश घोषित किया गया। मतलब क्या वो समझना। अभी जो अपने जल शक्ति मिनिस्टर का नाम है गजेंद्र सिंह शेखावत, इन्होंने अनाउंस किया है कि जो आंध्र प्रदेश, सॉरी अंडमान निकोबार आइलैंड है, आंध्र प्रदेश नहीं अंडमान निकोबार आइलैंड है, देश का पहला स्वच्छ सुजल प्रदेश है। जितने भी गांव में विलेजेस हैं अंडमान निकोबार आइलैंड में, जितने भी विलेजेस हैं मेरे दोस्त, उन सभी को हर घर जल सर्टिफाई किया गया है। ओके, हर घर जल मतलब हर परिवार में, हर हाउस होल्ड के यहाँ टैप वाटर कनेक्शन है। और यहाँ पर open defecation free ODF plus B मतलब क्या है, खुले में शौच मुक्त भी है वो, अंडमान निकोबार आइलैंड प्लस यहाँ पर जो भी परिवार रह रहे हैं उन सभी के यहाँ पर पीने योग्य पानी या टैप वाटर कनेक्शन हर घर जल योजना के तहत पहुंचाया गया। इसीलिए हम लोगों ने कहा है इसको स्वच्छ सुजल प्रदेश। ओके, ये दो पॉइंट याद रखना, क्यों इसको कहा गया है या कौन सा यहाँ पर स्टेट या यूनियन टेरिटरी पहला है जिसको देश का स्वच्छ सुजल प्रदेश घोषित किया गया, तो अंडमान निकोबार। ओके, अंडमान निकोबार। नेक्स्ट देखना, जो अपने जितेंद्र सिंह है ये यूएस जा रहे हैं global clean energy action forum में पार्टिसिपेट करने के लिए। असल में ये जो global clean energy action forum है इसमें भारतीय प्रतिनिधि मंडल का ही नेतृत्व करेंगे। अभी काफी मंत्री हमारे गए हुए हैं, हमारे विदेश मंत्री साहब जो विदेश मंत्री हैं जयशंकर साहब वो भी विजिट पे हैं, अपने राजनाथ सिंह साहब वो भी विजिट पे, आई थिंक वो इजिप्ट गए हैं, ठीक है। अब ये सब जितनी भी विजिट पे जा रहे हैं, विजिट के दौरान भारत अगर किसी देश के साथ समझौता करता है तो वो इंपॉर्टेंट बनेगा, भारत किसी देश को लाइन ऑफ क्रेडिट देता वो इंपॉर्टेंट बनेगा, या भारत को किसी देश से किसी प्रोजेक्ट के लिए मिलता है वो इंपॉर्टेंट बनेगा। तो ये सारी चीजें पे थोड़ा नजर रखनी पड़ेगी। अभी जो global clean, global clean energy action forum है जो कि यूएस में रहेगा, इसमें जितेंद्र सिंह भारतीय प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व करेंगे। तो पहली लाइन देखिएगा, जो जितेंद्र सिंह साहब हैं ये ज्वाइंट जो इंडियन मिनिस्ट्रियल डेलीगेशन है power, new and renewable energy and science and technology का मेरे भाई, इसमें भारत का प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व करने जा रहे हैं। ये दो इवेंट में पार्टिसिपेट करेंगे, एक मिशन इनोवेशन लिखा हुआ ना, clean energy ministerial and mission innovation, इन दो इवेंट में 21 से लेकर 23 सितंबर तक पार्टिसिपेट करेंगे यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के पिट्सबर्ग में। ओके, तो ये जो पेंसिल्वेनिया है, ओके पेंसिल्वेनिया, तो यूएसए के पेंसिल्वेनिया के पिट्सबर्ग में ये रहेगा आपका clean energy ministerial mission innovation. Okay, ये मीटिंग रहेगी, इसमें पार्टिसिपेट करने जा रहे हैं, तो भाई ये रट्टा मार देना, ठीक है। सर आप जब लैपटॉप में पढ़ाते हैं तब आप एक्स्ट्रा कंटेंट देते हैं, एक्चुअल में यहाँ पर होता क्या है ना, ऐसे ऐसे करने में ही ना काफ़ी टाइम, बट यार काफ़ी हम, हमारे एक्चुअल में कुछ लोग हैं जिनका कॉल होता है कि हमें उस चीज़ को फॉलो करना पड़ता है भाई, ठीक है। तो समझो बोर्ड हमारे लिए मैंडेटरी है, बोर्ड हमें करना पड़ेगा। आगे बढ़ते हैं, जाओ लोरेनको, ओके जोआओ लोरेनको, इनको रीइलेक्ट किया गया अंगोला का राष्ट्रपति, फाइन। तो अंगोला की बात करें तो अंगोला की कैपिटल क्या है, लुआंडा। अंगोला की कैपिटल क्या है, लुआंडा। करेंसी चलती है यहाँ पर क्वांजा, ठीक है। अंगोला की कैपिटल क्या है, लुआंडा। करेंसी यहाँ पर चलती है क्वांजा। और अंगोला के जो राष्ट्रपति बने हैं उनका नाम है जोआओ लोरेनको, जोआओ लोरेनको, ठीक है भाई, जोआओ लोरेनको। आगे बढ़ते हैं, प्रसन्ना कुमार मोटुपल्ली, ये नाम जरूर याद रख लेना, प्रसन्ना कुमार मोटुपल्ली, इनको सीएमडी नियुक्त किया गया एनएलसी इंडिया लिमिटेड का। तो ये जो पब्लिक एंटरप्राइज सिलेक्शन बोर्ड है, पब्लिक एंटरप्राइज सिलेक्शन बोर्ड है, ठीक है, इसने अभी हाल फिलहाल ये जो एनएलसी, एनएलसी इंडिया है, ओके, इसके सीएमडी के तौर पर किनकी नियुक्ति करी है, चेयरमैन मैनेजिंग डायरेक्टर की, इनका नाम है प्रसन्ना कुमार मोटुपल्ली, ओके, प्रसन्ना कुमार मोटुपल्ली।
सर स्टार्ट वाला कंटेंट भी हिंदी में लाओ। दोस्त देख पॉसिबल नहीं है यार सारी चीजें, ठीक है। और ऐसा नहीं कि मैं करना नहीं चाहता, मेरे लिए पॉसिबल नहीं है, सब पॉसिबल है। फिर जिंदगी मेरे दोस्त ना पूरे टाइम एक सेशन बनाने में निकल जाएगी। अब बाकी के जो, जो पांच सेशन और होते हैं फिर उनके लिए कंटेंट कैसे प्रिपेयर करूंगा मैं। बारह बजे की भी क्लास है, उसके अलावा वॉरियर में फाइनेंशियल अवेयरनेस देखना है, उसमें अपडेशन देखने हैं, Current Affairs देखना है, फिर वीकली एमसीक्यू देखना है, उनके ऑप्शन सेट करने हैं, फिर उनके साथ कनेक्शन करना है करंट अफेयर का, फिर वो एक्सप्लेन करना है, कैसे होगा फिर, ठीक है। इतनी सारी चीजें इजीली मिल रही हैं, कुछ चीजें अपनी तरफ से भी आप कर लिया करो, आप तरीका सीखो ना। हर चीज में वही थोड़ी कैरम का वही प्लेयर बनना है कि गोटी को सेट करके देता हमें बस गोटी मारनी है। कुछ नोट्स, शॉर्ट नोट्स अपने पास से भी प्रिपेयर करते रहा करो। मैं तो हिंदी में करा ही रहा हूँ, देखो हिंदी लिखी हुई है ना, तो जब ये हिंदी करा रहा हूँ तभी लिंक कर लिया करो। आगे बढ़ते हैं। यूनिसेफ ने अभी क्या किया है कि देखो समझना, ये एक युगांडा की, अ, क्लाइमेट एक्टिविस्ट है, पच्चीस साल की है, इनको गुडविल एम्बेसडर बनाया है यूनिसेफ ने। Okay, United Nation Children Fund का गुडविल एम्बेसडर किनको बनाया गया है? तो बेटा युगांडा की है ये, इनका नाम है Vanessa, Vanessa Nakate. Okay, Vanessa Nakate. तो यूनिसेफ अपॉइंटेड वेनेसा नाकाटे, ठीक है, climate activist from Uganda as a goodwill ambassador of United Nation Children Fund. Okay, अब युगांडा की कैपिटल क्या है? कंपाला। करेंसी चलती है शिलिंग, ठीक है, युगांडा की कैपिटल है कंपाला, करेंसी यहां पर चलती है शिलिंग। नेक्स्ट, इतना ही है इसमें तो मेरे भाई। ये फेडरल bank दोस्त best work place in Asia दो हज़ार बाईस में अगर हम बात करें तो सिक्सटी थर्ड प्लेस पर है एशिया में, और इकलौता bank है इंडिया का कि जिसको इस लिस्ट में शामिल किया गया। तो फेडरल bank को एशिया दो हज़ार बाईस में सर्वश्रेष्ठ कार्यस्थलों में तिरसठवां स्थान दिया गया है। Okay, great place to work जो ये लिस्ट रही है, इसमें ये सिंपल शब्दों में एक लाइन में बात करें तो बेस्ट वर्क प्लेस एशिया में कौन सा है, उसमें फेडरल bank का स्थान तिरसठवां आता है। इसका एग्जाम में क्वेश्चन आया तो फेडरल bank का हेडक्वार्टर कहां पर है, ठीक है, तो ये केरल में मेरे भाई, केरल में, बस बता सकते हो केरल में कहां पर है, केरल में कहां पर है, कोची मत कहना, ऑप्शन में कुछ और था वहां, ठीक है, एक बार जरा कमेंट में बताना। नेक्स्ट यार, इंडिया रेटिंग ने इंडिया की जीडीपी ग्रोथ रेट जो फोरकास्ट है उसको घटाकर सात प्रतिशत से छह दशमलव नौ प्रतिशत कर दिया है। देखो सभी लोग घटा ही रहे हैं, इंडिया रेटिंग ने भी यहां पर इंडिया की जीडीपी ग्रोथ रेट घटा दी। उसका कहना है कि दो हज़ार बाईस तेईस जो फाइनेंशियल ईयर है इसमें भारत की जो सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि दर है पहले सात प्रतिशत रहने का अनुमान था, अब इनका कहना है ये आपकी छह दशमलव नौ प्रतिशत रहेगी। कितनी मेरे भाई? छह दशमलव नौ प्रतिशत, इसको याद रखना। कितनी रहेगी? छह दशमलव नौ प्रतिशत रहेगी। Okay, so as per India rating, India rating के अनुसार दो हज़ार बाईस तेईस में भारत की सकल घरेलू उत्पाद की जो वृद्धि दर है वो कितने प्रतिशत रहने का अनुमान है? सिक्स पॉइंट नौ परसेंट, छह दशमलव नौ प्रतिशत। आरबीआई की बात करें तो रिजर्व bank ऑफ इंडिया ने कहा है सेवन पॉइंट टू परसेंट, ये भी इंपॉर्टेंट है। एनएसओ ने, एनएसओ ने मेरे भाई 2021-22 और 2022-23। ओके, 2022-23 तो अभी पूरा नहीं हुआ, तो इसके क्वार्टर वन की जीडीपी ग्रोथ रेट आ चुकी है और इसके पूरे कंप्लीट फाइनेंशियल ईयर की ग्रोथ रेट आ चुकी है। पिछले फाइनेंशियल ईयर में एज पर एनएसओ इंडिया की जीडीपी ग्रोथ रेट कितनी रही थी? एज पर एनएसओ इंडिया की जीडीपी ग्रोथ रेट कितनी रही थी 21-22 में? इसका आंसर करना, ठीक है। 2021-22 में एनएसओ के हिसाब से मेरे भाई जीडीपी ग्रोथ रेट कितनी रही थी भारत की पिछले फाइनेंशियल ईयर में? 8.7%। और जो पहला क्वार्टर रहा है करंट फाइनेंशियल ईयर का, उसमें कितनी रही है? ठीक है, पहले क्वार्टर में करंट फाइनेंशियल ईयर के क्वार्टर वन में 4.1 नहीं है भाई, मैं पूछ रहा हूं इस फाइनेंशियल ईयर में 22-23 के फाइनेंशियल ईयर में क्वार्टर वन की जीडीपी ग्रोथ रेट अप्रैल में जून की, इसको ढूंढना भाई, ठीक है। एग्जाम में क्वेश्चन है यहां से आपके लिए, एनएसओ और आरबीआई दोनों से। 15 साल के हैं मात्र प्रणव आनंद, और ये कर्नाटक के बेंगलुरु से हैं प्रणव आनंद, और ये सेवेंटी सिक्स्थ चेस ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। हमारे एग्जाम में क्वेश्चन दो तरीके से आता है यहाँ से, एक तो पूछेगा जैसे कि सेवेंटी सिक्स्थ ग्रैंड मास्टर कौन है, तो ये अपने हो गए प्रणव आनंद। ओके, दूसरा क्वेश्चन आएगा यहाँ पर कि जो प्रणव आनंद जो कि सेवेंटी सिक्स्थ ग्रैंड मास्टर है, ये किस स्टेट से बिलोंग करते हैं, तो भाई कर्नाटक से बिलोंग करते हैं। ओके, कहाँ से? कर्नाटक से बिलोंग करते हैं, बस इतना याद रख लेना। इसके अलावा इसमें दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, इतना मोर देन इनफ बनेगा हमारे लिए, ठीक है। तो ये रहा अपना ओवरऑल सेशन, 10 न्यूज हो गई, 25 एक तरीके से हम लोगों ने एमसीक्यू कर लिए, और वो 25 एमसीक्यू ऐसा नहीं है कि हम लोगों ने पहले पढ़े हुए थे, वो सारे के सारे आपके न्यू रहे। तो आज की न्यूज में 35 न्यूज हमारी कंप्लीट होती हैं, ठीक है। आज हम लोगों ने ज्यादा चीजों को लिंक करके नहीं पढ़ा है, लेकिन अपना न्यूज काफी कवर कर ले, लगभग 35 न्यूज हम लोगों ने यहाँ कवर कर ली है। बाकी इसके अलावा यार अब जरा तसल्ली से एक मिनट सुन लीजिएगा, ओके। ऐसे मेरे भाई मित्र दोस्त जो कि बिल्कुल शून्य से शुरुआत कर रहे हैं, बहुत सारे एस्पायरेंट अभी मेंस में मेरे पास आए हैं, कह रहे हैं सर 15 दिन में ऐसा करा दो जैसे नंबर मैक्सिमम आ जाए। मैंने कहा पहले क्यों नहीं आए सर, प्री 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 लगे रहते। मैंने कहा बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं, अगले साल अटेम्प्ट मिलेगा उसमें जाइएगा, यही तो होगा। आपसे भी मेरी गुजारिश है, अगर आप चाहते हैं अपने जीवन में कि हर एक जो हर एक जो अपॉर्चुनिटी है उसको भुनाना, तो जरूरी सही समय पर सही चीज करना। मैंने कहता हम मेरे से पढ़ो या हमसे पढ़ो, जहां बेहतर लगे वहां से पढ़ो, लेकिन सही समय पर सारी चीजों को पढ़ो। आप अगर शून्य से शुरुआत कर रहे हैं तो आपसे मेरी गुजारिश रहेगी, आपके पास बहुत सारे ऑप्शन रहते हैं, बहुत सारे बैचेस में एडमिशन लेने का, बट एक बैच, एक बैच कम से कम आपका डबल टू डबल जीरो का आपको पड़ता है, ठीक है। इनमें से कोई भी बैच उठा डबल टू डबल जीरो का पड़ेगा भाई। इस जैसे आपके 3600 बैच आएंगे एक साल में, तो क्या आप हर बैच खरीदोगे? नहीं।
आपको मात्र थ्री फोर वन जीरो पे करना है, चौंतीस सौ दस रुपये पे करने हैं। आपको यहाँ six plus six twelve month की वैलिडिटी मिलेगी bank महापैक में। Bank महापैक बेसिकली मेंबरशिप होती है, ओके। तो ऐसे बच्चे जो इतने सारे बैचेस हो गए, फिर उसके अलावा हमारे टेस्ट सीरीज को भी दे रहे हैं, फिर टेस्ट सीरीज के साथ उनको ई बुक भी चाहिए, ई बुक के साथ फिर उनको मतलब काफ़ी लाइक जैसे पर्सनैलिटी डेवलपमेंट क्लासेस हो गया, इसको चलो साइड में रख दो, इंटरव्यू क्लासेस हो गया या फिर डिस्क्रिप्टिव क्लासेस हो गया वो चाहिए। तो ये सारी चीज़ें अलग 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 एडमिशन लोगे, कितना सारा खर्च होता है भाई। चौंतीस सौ दस रुपये पे करो, आज छः प्लस छः बारह महीने वैलिडिटी के साथ आपको bank महापैक मिल रहा है। अगर आपको लगता नहीं सर मुझे तो दो साल का चाहिए, तो आज twelve plus twelve double validity चल रहा है, ठीक है। आज ऑफर मेरे भाई आपको ये चौबीस महीने के साथ मिल रहा है थ्री फोर टू नाइन जीरो का, फोर टू नाइन जीरो। इसके लिए आपको करना क्या है, कोड यूज करना है आपके भाई का Y one six eight. Discount code है, adda247 ऐप पे जाओगे सेवेंटी सेवन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा, एक्स्ट्रा वन परसेंट डिस्काउंट है एप्लीकेशन पे कॉइन का। ओके, आप कॉइन सेलेक्ट करोगे मेरे भाई एक्स्ट्रा एक परसेंट डिस्काउंट है। ये उनके लिए जो bank और इंश्योरेंस की तैयारी कर रहे हैं, जो bank और इंश्योरेंस की। अब ऐसे दोस्त हमारे भाई मित्र जो bank के साथ साथ इंश्योरेंस के साथ साथ रेगुलेटरी बॉडी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। रेगुलेटरी बॉडी एग्जाम में आपके कौन कौन से एग्जाम कवर हो रहे हैं यहाँ पर, RBI grade B, okay, NABARD, SEBI, SIDBI और SO. Okay, RBI grade B, NABARD, SEBI, SIDBI, SO. अगर आप लोग सोच रहे हैं कि सर हमें bank और इंश्योरेंस के साथ साथ रेगुलेटरी बॉडी के लिए भी हम जाएंगे, हमारा सपना ही आरबीआई ग्रेड बी में जॉब करना है, हमें तो फिर sbi पीओ की भी तैयारी करनी है, तो फिर सबसे बढ़िया फिर bank महापैक प्लस है। इसमें bank और इंश्योरेंस की तो सारी क्लासेस, सारे एग्जाम कवर हो रहे हैं, साथ साथ रेगुलेटरी बॉडी के भी एग्जाम कवर हो रहे हैं। इसमें भी आपका यह है कि सिक्स प्लस सिक्स मंथ वाला मेरे दोस्त आपको फाइव टू फाइव एट का पड़ेगा बारह महीने के साथ, और ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व मंथ वाला यानी जिनको दो साल के लिए चाहिए चौबीस महीने के लिए, ये पड़ेगा आपका डबल सिक्स डबल नाइन का। कोड सभी में कॉमन यूज करना है आपको Y one six eight, okay, Y one six eight. इसमें आपको ये जितने भी हमारे बैचेस हैं ये सारे मिलते हैं, जितने भी बैचेस मिल रहे हैं तो चलो चार पांच दिख रहे हैं, इसके अलावा जितने भी हमारे ए टू जेड बैचेस आएंगे, bank related, insurance related, regulatory body exam related, वो सारे आपको मिलते रहेंगे। अब काफी जैसे ssc का नोटिफिकेशन आ चुका है। अब ssc का जो नोटिफिकेशन, कल मैंने ssc का नोटिफिकेशन डिस्कस किया था, उसको जाकर वीडियो को एक बार देखना। अब जो भी बच्चे जो bank वाले होते थे जिनको लगता था कि सर हमें एडवांस मैथ इतनी हमारी स्ट्रांग नहीं है, तो राइट now अगर हम लोग देखें तो ssc का पैटर्न को जिस तरीके से किया है या bank के जो एस्पायरेंट है, ठीक है, उनके लिए भी अब एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी चीज़ों को मैनेज करने के लिए, कोई रीजनिंग है, अब जीए भी है उसमें, ओके, उसके अलावा मेरे दोस्त कंप्यूटर भी है, और मैथ की जो वेटेज है वो कम कर दी गई है, ठीक है। पहले जितनी वेटेज दी, इंपॉर्टेंस कम नहीं करी है, वेटेज कम कर दी है मेरे भाई, ओके। तो चीजों को समझना जरा ध्यान से। तो अब ऐसे एस्पायरेंट होंगे जो bank ssc दोनों की तैयारी कर रहे हैं, तो जिनको bank महापैक और ssc महापैक दोनों चाहिए तो भाई वो जा सकते हैं अड्डा के महापैक के साथ। फाइन, यहां पर आपको कोड यूज करना है Y one six eight, okay, Y one six eight. ये भी आपका छह प्लस छह महीने बारह प्लस बारह महीने के साथ है। जो bank की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए bank महापैक, जो bank इंश्योरेंस रेगुलेटरी बॉडी तैयारी करे bank महापैक प्लस, जो bank और ssc दोनों की तैयारी करे उनके लिए bank महा अड्डा का महापैक बनता है। क्लियर।
अब सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं डिस्कस करूंगा आपके साथ अपने बैच को लेकर, and this is a warrior pro batch. Warrior pro batch में मैं अपनी तरफ से आप लोगों को क्या-क्या प्रोवाइड कर रहा हूं वो जरा देखना एक मिनट। ये एक इकलौता बैच है मेरे दोस्त जिसमें मैं आपको फाइनेंशियल अवेयरनेस की क्लासेस देता हूं। सारी फाइनेंशियल अवेयरनेस की क्लासेस आपको मिलती कुछ इस तरीके से, वॉरियर 3.0 के नाम से, 4.0 के नाम से, 5.0, 6.0। ये अभी मेरे जो करंट में रनिंग में जो बैचेस है वो 3.0, 4.0, 3.0 कंप्लीटेड और 4.0 रनिंग में चल रहा है। इसकी क्लासेस आपकी रहती हैं। तो एक सिंगल बैच है वॉरियर प्रो, इसमें आपको फाइनेंशियल अवेयरनेस की सारी क्लासेस मिलेंगी हमारी, जितने भी बैचेस आते रहेंगे वो सारे के सारे। दूसरा इंपॉर्टेंट, इसमें आपको मंथली करंट अफेयर मिलता है। मंथली करंट अफेयर जैसे हम लोगों का यहाँ पर अप्रैल कंप्लीट है, मई कंप्लीट है, उससे पहले के भी कंप्लीट है, अप्रैल में जून कंप्लीट है, जुलाई कंप्लीट है। अगस्त की जो क्लासेस है मेरे दोस्त, आज उसकी अगस्त की क्लास है 8:30 बजे, ठीक है। अगस्त में इसमें क्लासेस चल रही हैं, 8:30 पे अगस्त की क्लास हमारी चलेगी इसमें, आज आठ साढ़े आठ बजे है, ठीक है। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज जो इसमें तीसरा बैच मैं आपको दे रहा हूं वो है आपका current affairs एमसीक्यू का। कि आप डिटेल में तो current affairs यहां से पढ़ेंगे, डिटेल में इसलिए पढ़ाता हूं कि एलआईसी का जब एग्जाम रहा था 2019 की ये बात है, पेपर का लेवल बहुत अच्छा आया था, ठीक है। पेपर का लेवल अच्छा, इसका मतलब ये कि पेपर का लेवल अच्छा था कि उसमें न्यूज में घुस घुस के उसने पूछी थी चीजें, तो जरूरी है आपके लिए current affairs को डिटेल में पढ़ना। बाकी यार दोस्त ओवरव्यू लेना तो आसान है, वन लाइनर आसान है, भतेरी पीडीएफ पढ़िए, आराम से पढ़ ही रहे हैं हम लोग, ओके। बाकी अगर आप चाहते हैं current affairs डिटेल में पढ़ना तो यहां से कवर कर रहा हूं, आप चाहते नहीं current affairs हमें एमसीक्यू से कवर करने तो बैच में आपके पास दोनों ऑप्शन है। हर एक वीक के मैं आपको यहां पर 100 एमसीक्यू देता हूं, तो पूरे महीने के आपके 400 एमसीक्यू हो चुके हैं। अगस्त का पूरा कंप्लीट चल रहा है विद पीडीएफ, ओके। जुलाई का मेरे भाई पूरा कंप्लीट चल रहा है विद पीडीएफ, ठीक है। 400 400 एमसीक्यू की मैं आपको यहां पर मेरे दोस्त वीडियो प्रोवाइड कर चुका हूं अगस्त से जुलाई के। september की रिकॉर्डिंग पे लग गया हूं, september के 3 वीक मेरे दोस्त आपको बैक टू बैक देने हैं, तो ये शायद हो सकता है ट्यूसडे वेंसडे तक आपको september के तीनों वीक अवेलेबल हो जाए, ओके। पहली प्रायोरिटी मैं september दे रहा हूं, september के तीनों वीक आपके मैं अवेलेबल करा दूंगा। तो यहां से देखो क्या क्या मिला आपको एक सिंगल बैच से, फाइनेंशियल अवेयरनेस की क्लासेस, current affairs की क्लासेस, करंट अफेयर एमसीक्यूज हो गए, प्लस साथ में मेरे दोस्त आपको यहाँ जितने भी हमारे एग्जाम होते हैं उनसे पहले क्रैश कोर्स आता है करंट अफेयर का। हम लोगों ने डिटेल में तो कवर कर लिया, हमने डिटेल में एमसीक्यूज कवर कर लिए, अब उसके बाद हम लोगों को क्रैश कोर्स चाहिए, ठीक है। हमें सर ऐसा बताइए कि हम हफ्ते भर में 10 दिन में क्रैश कोर्स कर लें और उससे हमारा सारा रिवीजन हो जाए, ओके। तो यहाँ पर हम लोग रिवीजन करेंगे कैप्सूल बैचेस से। जैसे अभी rrb पीओ क्लर्क का एग्जाम लगा हुआ तो उसके लिए कैप्सूल चल रहा है, जब ibps पीओ आएगा तो उसके लिए कैप्सूल क्लासेस में आएंगी, ibps clerk आएगा एक सिंगल बैच में, वॉरियर प्रो में, ये सारी क्लासेस आपको इसमें मिलती रहेंगी। तो वन टाइम इन्वेस्टमेंट है, बस जाइए वाई वन सिक्स एट कोड लगाइए, 1496 का ये आपको बैच मिलेगा, ठीक है। तो 4 बैचेस हो गए। पांचवा बैच मेरे भाई इसमें स्टैटिक gk का है। स्टैटिक gk के लिए मैंने इसमें 2.0 बैच भी लिंक कर रखा है और 3.0 को मेरे भाई तय समय पर स्टार्ट करूंगा, लेकिन अभी राइट now मैं 2.0 भी लिंक कर दिया कि ऐसे बच्चे जो चाहते कि नहीं हमें स्टैटिक की अपनी क्लासेस कवर करनी है, तो भाई बैच इसमें डला हुआ है, स्टैटिक में तो कुछ बदलाव नहीं होता, 2.0 भी देख सकते हैं। तो वॉरियर प्रो ये है कि आप अपने को अपने हिसाब से कर सकते हो तैयार, समझ रहे हो। अब आपको इंतजार नहीं करना पड़ेगा एक तय डेट आएगी उस डेट से मैं अपनी क्लासेस शुरू करूंगा, नहीं। फाइनेंशियल अवेयरनेस की क्लासेस है, कंप्लीट बैच रखा हुआ है, आप उससे कंप्लीट कर सकते हैं। न्यू बैच जब इसमें शुरू होगा तब उससे क्लासेस करना। मंथली करंट अफेयर ये महीने के हो चुके हैं, उनको पढ़िए, उनके एमसीक्यू लगाइए मेरे भाई। नए मंथ आएंगे फिर उनको पढ़िए, उनके एमसीक्यू लगाइए। फाइन। कैप्सूल बैचेस आपके अप टू डेट रहेंगे, टाइम टू टाइम आते रहेंगे इसमें। इसके अलावा स्टैटिक gk बैच है ही है, एक बैच है, उसके बाद अगला भी आएगा। तो पांच बैचेस के लिए आपको मात्र मेरे दोस्त 1496 पे करना है, 12 महीने वैलिडिटी मिलेगी और वाई वन सिक्स एट कोड लगाकर मेरे दोस्त एप्लीकेशन से आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। किसी भी तरीके का कोई डाउट हो ashish gautam सर्च करिए मेरे भाई, कहीं पर भी मिल जाऊंगा। मुझे बताइए कि सर मुझे दिक्कत आ रही है बैच को एनरोल करने में, किसी भी तरीके की समस्या है, कहीं पे भी सर्च करो, मुझे मैसेज कर दो, ठीक है, कि सर हाँ भाई आपको पूरा के पूरा यहाँ पर सपोर्ट दिया जाएगा। वॉरियर प्रो में कैप्सूल वीकली की पीडीएफ मिलेगी, हाँ जी आरती जी, ठीक है, ओके डन। तो ये बैच भी आपका bank महापैक में, bank महापैक पे आज डबल वैलिडिटी चल रही है, तो भाई आज आप एनरोल करा सकते हैं, कोड जरूर याद रख लेना वाई वन सिक्स एट। बाकी आप लोगों को एक चीज़ और है कि बहुत सारे एस्पायरेंट होंगे जिनको कि प्रिंटेड बुक चाहिए या फिर ई बुक चाहिए मेरे भाई, या फिर मॉक चाहिए, ओके। तो इनके लिए कोड अलग होता है, इनके लिए कोड है Y one six eight S code, ठीक है, ये एस कोड है। ये जब भी आप लेना तो एप्लीकेशन से लेना, एक परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा, जो भी डिस्काउंट चल रहा है उससे ज़्यादा मिलेगा, ठीक है। और अगर आपको लाइव क्लासेस या bank महापैक चाहिए तो कोड है वाई वन सिक्स एट, ठीक है। Bye bye, take care, Radhe Radhe दोस्तों।
टीटू, अबे फोन पे ही लगा रहेगा तो शर्मा जी के घर की लाइटें कब ठीक करेगा?
बात कर सर, कर रहा हूँ चेक।
पूरे मोहल्ले की लाइटें आ गई, हमारे घर की नहीं आ रही बस।
पता नहीं ये लाइट चालू ही नहीं हो रही है सर।
अच्छा तो अब
अब क्या सर?
पापा। हाँ बोल।
मेरा ssc एग्जाम क्लियर हो गया।
अरे टीटू छोड़ दे, दिए बहुत है।
ये दियों से घर कैसे रोशन हो जाएगा सर?
बेटे ने adda247 ज्वाइन किया और ssc एग्जाम क्लियर किया है। जब बच्चे तरक्की करते हैं ना तो घर अपने आप रोशन हो जाता है।
लीजिए, हो गया घर रोशन। अरे वाह।
तो बच्चों आ गया है ssc cgl 2022 का नोटिफिकेशन। इस साल जो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं वो है पूरी 20,000 से ज्यादा। यस स्टूडेंट्स, बीस हज़ार वैकेंसीज जो है वो अनाउंस करी गई है। और अब ssc वैसा नहीं रहा कि आपको लगता है कि मैथ्स और इंग्लिश पढ़ लेते हैं तो ssc हमारा क्लियर हो जाएगा, नहीं, क्योंकि इस बार हुआ है ssc में बहुत बड़ा बदलाव। इसीलिए adda247 ने बोला है ssc cgl 2.0। क्यों, क्या है वो बदलाव? सबसे पहला बदलाव बच्चों, प्रीलिम्स जो है वो क्वालिफाइंग है, और जो सबसे बड़ा बदलाव हुआ है बच्चों वो हुआ है मेंस में। मेंस में जहां पे पहले सिर्फ मैथ्स और इंग्लिश ही होते थे, अब मेंस के पेपर में मैथ्स भी है, रीजनिंग भी है, इंग्लिश भी है, general awareness भी है और साथ ही साथ कंप्यूटर्स भी है। हाँ बच्चों, कंप्यूटर्स भी है। तो मैथ्स का वेटेज बच्चों जो रहता था 50%, वो घटकर हो गया है सिर्फ और सिर्फ 23%, ठीक है। इंग्लिश का वेटेज जो पहले 50% होता था वो घटकर हो गया है 35%। रीजनिंग का पेपर जो कि इस बार उन्होंने मेंस में इंट्रोड्यूस करा है, उसका वेटेज मैथ्स के बराबर है 23%, और साथ साथ general awareness का जो पेपर है वो भी इन्होंने मेंस में इंट्रोड्यूस करा है, जिसका वेटेज है 19%। हाँ बच्चों, और कंप्यूटर का क्वालिफाइंग पेपर है। तो बच्चों अब आपका सिलेक्शन होगा पांचों सब्जेक्ट्स के साथ, ठीक है। तो उसके लिए आज ही शुरू करें अपनी तैयारी ssc अड्डा के साथ। हमारे लाइव बैचेस शुरू हो गए हैं, आज ही डाउनलोड करें adda247 ऐप।
Adda247, जॉब है तो रॉब है।